नमस्ते दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे टॉपिक के बारे में जो स्पेस एंथुजियास्ट के लिए जो है काफ़ी एक्साइटिंग है। आपने सुना होगा कि सितंबर 2024 में जो है हमारी अर्थ को जो है एक Mini-Moon मिलने वाला है। लेकिन ये Mini-Moon है क्या और ये क्यों इम्पोर्टेंट है साइंटिस्ट के लिए, इन सब सवालों का जवाब आपको मिलेगा इस वीडियो में। तो बिना टाइम वेस्ट किए जो है चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले समझते हैं कि Mini-Moon होता क्या है। मिनी मून्स वो एस्टेरॉइड्स होते हैं जो अर्थ के ग्रेविटी के ट्रैप में जो है आ जाते हैं और थोड़े टाइम के लिए हमारे प्लेनेट के जो है आसपास घूमने लगते हैं, जैसे एक छोटा सैटेलाइट। ये एस्टेरॉइड्स जो हैं छोटे होते हैं और ज़्यादातर टाइम तक जो है डिटेक्ट नहीं होते। अब तक सिर्फ जो है चार मिनी मून्स को ही जो है धरती के ऑर्बिट में जो है देखा गया है। दोस्तों, अब सवाल उठता है कि सितंबर 2024 में हमें एक Mini-Moon क्यों मिल रहा है। साइंटिस्ट ने जो है एक asteroid को जो है डिस्कवर किया है जिसका नाम है 2024 PT5। ये asteroid जो है अर्थ के पास से गुजर रहा था, लेकिन अब ये जो है अर्थ की ग्रेविटी का जो फील्ड है उसमें जो है फंस जाएगा और दो महीने तक जो है हमारे प्लेनेट का जो है चक्कर लगाएगा। ये asteroid जो है 33 फीट लंबा है, तो ये काफ़ी छोटा है और इसे आप जो है नॉर्मल टेलीस्कोप से नहीं देख पाएंगे। 2024 PT5 asteroid को जो है नासा के asteroid terrestrial impact last alert system ATLAS के थ्रू जो है डिस्कवर किया गया था। ये जो asteroid है सिर्फ 33 फीट लंबा है, मैंने बताया, इसलिए जो है ये विजिबल नहीं होगा बिना पावरफुल टेलीस्कोप के। ये Mini-Moon साइंटिस्ट के लिए जो है इतना इंपॉर्टेंट क्यों है? इसका जवाब सिंपल है। एस्टेरॉइड्स जो अर्थ के पास आते हैं उनका स्टडी करना हमें जो है काफ़ी कुछ सिखाता है स्पेस के बारे में। एस्टेरॉइड्स में जो है बहुत वैल्यूएबल मिनरल्स और रिसोर्सेज होते हैं, जैसे पानी और मेटल्स, जो आने वाले टाइम में जो है Space Exploration और माइनिंग के लिए जो है काफ़ी यूज़फुल हो सकते हैं। अब कुछ साइंटिस्ट ये मान रहे हैं कि 2024 PT5 शायद टेक्निकली Mini-Moon नहीं है, क्योंकि एक asteroid को जो है अर्थ के ऑर्बिट का एक कंप्लीट रिवॉल्यूशन जो है करना ज़रूरी होता है और 2024 PT5 जो है अर्थ के चक्कर लगाने के बजाय एक जो है हॉर्स शू शेप्ड जो है ऑर्बिट करेगा। मतलब ये asteroid जो है अर्थ के आसपास एक फुल सर्कल नहीं करेगा। साइंटिस्ट का ये भी मानना है कि 2024 PT5 का जो origin है Arjuna Asteroid Belt से हुआ है। ये एक सेकेंडरी Asteroid Belt है जिसमें छोटे स्पेस रॉक्स होते हैं जो अर्थ के ऑर्बिट के जो है काफ़ी करीब आते हैं।
कई रिसर्चर्स जो हैं ये भी सजेस्ट कर रहे हैं कि ये asteroid एक्चुअली मून का एक टुकड़ा हो सकता है जो किसी पुरानी पुराने जो इम्पैक्ट की वजह से जो है अलग हुआ हो। अब चलिए कुछ पुरानी मिनी मून्स के एग्जाम्पल देखते हैं। सबसे पहले Mini-Moon जो डिस्कवर किया गया था वो था 2006 आर एच वन ट्वेंटी, जो 2006-7 तक जो है अर्थ के आसपास रहा। ये डिस्कवरीज सिर्फ साइंटिफिक क्यूरियोसिटी नहीं बल्कि हमारी स्पेस टेक्नोलॉजी के लिए भी काफ़ी वैल्यूएबल हैं। स्पेस मिशंस के लिए ये एक नेचुरल लेबोरेटरी जैसी चीज़ बन जाती है जहां से हम जो है एस्टेरॉइड्स के स्ट्रक्चर को जो समझ सकते हैं। तो दोस्तों ये थी पूरी कहानी 2024 PT5 asteroid के बारे में, जो इस September से जो है दो महीने तक अर्थ के आसपास रहेगा। भले ही ये फुल रिवॉल्यूशन नहीं करेगा, लेकिन ये asteroid जो है काफ़ी वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन देगा हमारे साइंटिफिक कम्युनिटी को। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और नए अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद। जय हिंद।